इसको बनाना बहुत ही आसान है और बच्चों को फ्रूट खिलाने का कुछ ये स्पेशल तरीका है। रोज रोज बच्चे ऐसे फ्रूट खा के बोर हो जाते हैं, तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिए। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। और अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। Hello friends, welcome to Munmun की रसोई। आज हम MUNMUN की रसोई में बनाएंगे अमूल क्रीम से फ्रूट चाट। जी हाँ गाइस, फ्रूट चाट बनाएंगे। तो उसके लिए यहाँ पे मैंने ले लिया है अमूल फ्रेश क्रीम, ये दो सौ पचास मिलीलीटर है। आप घर की फ्रेश मलाई से भी इसको बना सकते हैं। तो हम हैंड मिक्सर की हेल्प से व्हिप कर लेते हैं। आप विस्क की हेल्प से भी विस्क कर सकते हैं, दोनों से बहुत ही इजी है, बहुत ही आराम से विस्क हो जाता है। तो चलिए आइए मैं विस्क करके आपको दिखा देती हूँ। पहले एक पे करके हम विस्क करेंगे। यहाँ पे मैं बटर स्कॉच एसेंस का यूज कर रही हूँ, वन टेबल स्पून। आप वनीला एसेंस का भी यूज कर सकते हैं, आप इसमें इलायची पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। इस स्टेज पे मैं शुगर ऐड कर दे रही हूँ। पे मैं फोर टेबल स्पून इसको ऐड करूंगी करूंगी आप तगाड़ की जगह पे शुगर का भी यूज कर सकते हैं, यानी कि पिसी हुई चीनी का भी यूज कर सकते हैं यहाँ पे। इससे फ्लेवर और भी इनहेंस हो जाएगा, बस इसलिए मैं थोड़ा सा यूज कर रही हूँ इसको। शुगर आप अपने हिसाब से भी ले सकते हैं और इसको मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं इसको दो पे कर दूंगी और एक मिनट अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। और ये देखिए कुछ ये थिक सा हो गया है। ये हम इसको सेवन पे कर देंगे और एक मिनट अच्छे से इसको विस्क कर लेंगे। इस तरह से हमें चाहिए क्रीम, बस ये परफेक्ट है। बस इतना ही हमें व्हिप करना था इसको। ये फ्रूट्स मिला लेते हैं। शुगर आप एक बार चेक कर लीजिएगा, अगर आपको कम ज़्यादा लगे तो आप और मिला सकते हैं। मेरे लिए एकदम परफेक्ट है। सबसे पहले डाल रही हूँ अनार, एक अनार है ये, ग्रीन ग्रेप्स या हरे अंगूर, काले वाले अंगूर यानी कि ब्लैक ग्रेप्स, एक ऑरेंज है, मैंने इसका बीज निकाल लिया है और इसको कट कर दिया है। कीवी फ्रूट्स जो आप लाइक करते हो वो फ्रूट्स आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास रेड बेरी थी, मैं उसको भी डाल दे रही हूँ। ड्राई नट्स, यहाँ पे मैं काजू, पिस्ता और आलमंड्स का यूज कर रही हूँ। आप अपने मन चाहे यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स का यूज कर सकते हैं। फ्रूट के साथ मुझे नट्स का फ्लेवर बहुत पसंद है, जो क्रंचीपन आता है इससे, उसकी वजह से टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। और यहाँ पे मैंने लिया है एप्पल वन कट, और चलिए इसको मिक्स कर देते हैं एक बार। ये ठंडियों का मौसम है, क्रीम फ्रूट सलाद को फ्रिज में नहीं रख रही हूँ। ऑलरेडी मैंने सारे फ्रूट्स कट करके फ्रिज में रखे थे, मैं अब इसको फ्रिज में नहीं रख रही हूँ। अगर गर्मियों के सीजन में आप बना रहे हैं तो आप इसको डेफिनेटली फ्रिज में रखिए, ये चिल होने पे और भी अच्छे लगते हैं। ठंडियों के हिसाब से काफ़ी चिल हैं। एक केला, इसको भी मिक्स कर देते हैं। ये बहुत ही हेल्दी है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आता है इस तरह से, बहुत ही हेल्दी है, तो must be try this recipe. आइए अब सर्व कर लेते हैं। फिर हम सर्व कर देते हैं और आइए अब इसको डेकोरेट कर देते हैं कुछ कीवी से, grapes, orange. Cream fruit salad बन के रेडी है, looking so delicious and definitely try this recipe. और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching me.